नमस्कार दोस्तों मैं मनुपमार केदारनात में साल 2013 में क्या हुआ ये आप सब जानते ही हैं लेकिन क्या आपको ये भी पता है कि केदारनात मंदिर कभी 400 साल तक बर्फ के नीचे दबा रहा जी हां शायद बहुत से लोगों को इस बारे में पता नहो लेकिन साइंटिफिक स स्टड़ी में इस बात की पुस्ती होती है इस वीडियो में केदारनात से जुड़े इसी अंसुने रहस्य के बारे में जानेंगे और वो वैग्यानिक सबूत भी दिखाएंगे आपको जो इस बात की ओर इशारा करते हैं कि केदारनात मंदिर कभी बड़े हिमिव यानि का नहीं हुआ था अपना 1968 में की गई थी इसी सहस्तान के एक रिटाइल्ड साइंटिस्ट है प्रोफेसर रवेंद्र कुमार चौजड़ जिन्होंने की ग्लेशियर पर स्टड़ी की है उन्होंने केदारनात के ऊपर हिस्से में स्थित चोड़ा बड़ी ग्लेशियर के मोराइन मतब जो मलभा जो ग्लेशियर अपने पीशे छोड़ जाता है उसके चट्टावनों पर उगने वाले लाइकेन की स्टड़ी की प्रोफेसर चौजड़ की स्टड़ी की निसकर्सों की जो हाइलाइट्स हैं उसके मताबिक केदारनात मंदिर यहाँ पर ग्लेशियर की मौजूदगी से पहल पंद्रहवी सदी के मध्य में ग्लेशियर विकसित हुआ और वो ग्लेशियर सन 1748 तक रहा यानि इसका मतलब यह हुआ कि केदारनात मंदिर करीब 400 साल तक बर्प के नीचे दबा रहा केदारनात के करीब 400 साल तक यानि 4 सदी तक बर्प में दबे रहने की जो बात प्रोफेसर रवेंदर कुमार चौजर ने अपने स्टडी में की है उनका वो रिसर्च पेपर साल 2009 में करेंट साइंस नाम के एक ख्याति प्राप्त जनरल में पब्लिश हुआ है वाडिया इस्टूट ऑफ जियलॉजी की तरफ से केदानात मंदिर की चटानों पर एक लिगनोमैटिक डेटिंग का परिक्षण किया गया है ये जो टेस्ट होता है उसे पत्थरों के जीवन की पहचान करने में इस्तेमाल किया जाता है परिक्षण से पता चला कि केदानात मंदिर पंदरवी सदी से लेकर अठारवी सदी के मध्य यानि सन 1748 तक पूरी तरह से बर्व में दबा हुआ था हाला कि इसके बावजूर मंदिर को कोई नुकसान नहीं हुआ इसके वज़े ये रही कि मंदिर की दिवारें मोटी और मजबूत चटानों से बने हुई हैं इस मंदिर के जो खंबे हैं वो भी बेहत मजबूत चटानों से बने हुए हैं इस स्टडी के मताबिक केदानात मंदिर के करीब 400 साल तक बर्प में देबे रहने की पुस्थी जो है मंदिर के अंदर की दीवारें भी करती हैं मंदिर के अंदर दीवारों पर ये जो पीली रेखाएं या पीली पट्टियां दिख रही हैं ये केदानात मंदिर के किसी जमाने में गलेशर में दवे होने की पुष्टि करती है प्रोफेसर चौजर ने अपने स्टडी में केदानात मंदिर की अंदिर की दीवारों पर गलेशर की वजे से चमक और धारियां यानि पट्टियां पाई हैं उनका कहना है कि इन पट्टियों से गलेशियर के बहाव की दिशाका भी पता चलता है मतलब ये कहा जा सकता है कि जब केदानात मंदिर बर्फ में दबा रहा तब वो भारी भरकम गलेशियर मंदिर की दिवारों पर अपनी रगड छोड़ गया अपनी निशानियां छोड़ गया लेकिन अब प्रश्ण ये उड़ता है कि क्या केदानात में उससे पहले गलेशियर नहीं था क्या उससे पहले कोई हिमयूग नहीं आया होगा साइन्टेस्ट प्रोफेसर चौजड की स्टेडी से पता चलता है कि जब केदानात मंदिर बनाया गया तब यहां पर गलेशियर की मौजूदगी नहीं मिलती उन्होंने इसका अनुमान लगाया है केदानात मंदिर की बैक साइड की बाउंडरी वॉल पर तमिल में लिखी गई कविताओं के जरिये ये छटवी साथवी सदी के तमिल कवी तिरुग्यान सम्मंधर और आठवी सदी के तमिल कवी संदर मूर्वी की रचनाएं हैं, जिन्होंने केदानात की महिमा पर तमिल में कविताएं लिखी है उनका जिकर इस बाउंडरी वॉल पर किया गया है दोनों तमिल कवियों की कविताओं में केदानात की खुबसूर्थी का जिकर तो है लेकिन वर्फ और glacier का कोई उलेख नहीं मिलता इन दोनों तमिल कवियों की मूर्तियां boundary wall पर उकेरी गई है और उनके बारे में वहाँ पर लिखा भी गया है हिंदी में और अंग्रेजी में इससे जो है दोस्तों तीन सब भावनाएं पैता होती है नमबर एक इससे ये पता जलता है कि जब केदानाथ मंदिर बना था तब इसके आसपास के इलाके में कोई glacier मौजूद नहीं था और नमबर दो अगर glacier रहा भी होगा तो हो सकता है कि केदानाथ मंदिर जहां आज मौजूद है वो glacier उससे काफी दूर रहा होगा और नमबर तीन केदानाथ में glacier रहा होगा और glacier को काट कर ही मंदिर बना होगा ये तिसी सम्भावना है हलांकि प्रोपेसर रविन चौजड की study इस बात के और इशारा करती है कि केदानाथ मंदिर जब बना तब यहाँ पर कोई glacier नहीं था हिंदू मानेताओं में केदानाथ मंदिर को पांडव का लीन मंदिर माना जाता है लेकिन exact date का कोई जिकर नहीं है कि ये कब बना था कहा जाता है कि केदानाथ मंदिर का जो मौजूदा स्वरूप है वो आठवी सदी में इस हिमाली इलाके में आये आदिगुरु शंकरा चारे के वज़े से है प्रोफिसर चौजड का रिसर्च पेपर साल 2009 में करेंट साइंस में प्रकाशित हुआ है और केदानाथ में वैग्यानिकों को हिम्यूग के सबूत पंदरवी से अठारवी सदी के बीच मिले हैं यानि केदानाथ में पंदरवी सदी से अठारवी सदी के बीच हिम्यूग आया जिसे अंग्रेजी में आइस एज कहते हैं इसी दोरान करीब चार सदेता केदानाथ मंदिर बर्फ के बीच दबा रहा लेकिन हैराने के बात यह है कि तब भी मंदिर का कुछ नहीं बिगड़ा साइंटिस्ट प्रोफिसर चौजड के अनुसार केदानाथ इलाके में सन 1748 में हिम्यूग अपने पीक पर था और उसके बाद वो पीछे हटने लगा केदानाथ में ग्लेशियर के पीछे खिसकने की तीन मेजर स्टेज बताई गई है पहली सन 1716 में दूसरी सन 1827 में और तीसरी सन 1878 में वैसे केदानाथ के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी तरास दी एक ग्लेशियर की वज़े से ही आई ये 2013 की बात है जब केदानाथ के उपर हिस्से में स्थित चोराबाडी ग्लेशियर में बनी जील तूट गई और उससे आबदा आ गई उसमें भी मंदिर का कुछ नहीं बिगड़ा ग्लेशियर से जब भीशन सहलाब आया तो उस सहलाब के साथ फूर्स के साथ आए एक विशाल काय चट्टान मंदिर के पिछले हिस्से में फस गई और सहलाब का तेज बहाव दो हिस्सों में बढ़ गया मंदिर के दोनों किनारों का तेज पानी अपने साथ सब कुछ बहा ले गया लेकिन तब भी केदानात मंदिर का बाल भी बाका नहीं हुआ भले ही मलबा और गाद जो है वो मंदिर के अंदर गुज गई थी अब भले ही वो चटान आस्था का केंदर बन गई हो लेकिन इसमें कोई शक नहीं है दोस्तों कि मंदिर के निर्मान में जिस पत्थर जिस चटान और जिस सन्रचना का इस्तिमाल किया गया है और जिस दिशा में केदारनात मंदिर बना है उसी के वज़े से ये मंदिर उस भीषण आपदा को भी झेल गया तो 400 साल तक बर्प में दबे रहने और 2013 में भीषण आपदा झेलने के बावजूद केदानात मंदिर आज भी तनकर खड़ा है लोग इसे भले ही एश्वरिय चमतकार मान लें लेकिन सद्यों पुराने इस मंदिर की बनावट की दाथ तो देने ही पड़ेगी तो मुझे उमीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया हुगा ये कॉंटेंट पसंद आया हुगा आप अपना फीड़बैक नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके दे सकते हैं और वीडियो और मेरा कॉंटेंट अगर आपको पसंद आया हुग तो इसे लाइक कीजिएगा दूसरों तक फॉरवर कर दीजी और हाँ अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहले बार आ रहे हैं तो चैनल को फटा फट सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा बेल आइकन पर क्लिक करेंगे तो ये सुनिशित हो जाएगा कि आप तक मेरे हर नए वीडियो की सूचना सबसे पहले पहुँच जाएगी तो ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं जल एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए नमस्कार